आज मैं आप सभी के लिए सर्दियों में बनने वाली स्पेशल लड्डू की रेसिपी लेकर आई हूँ। आप इस लड्डू को बनाकर खाएंगे तो आपके कमर दर्द और जोड़ों का दर्द से बहुत ही राहत मिलती है। ये कैल्शियम से भरपूर और हड्डियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं। आप इस रेसिपी को एक बार मेरे तरीके से ट्राई ज़रूर करें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनिया, आपके अपने SoniyakiRasoi में सबका स्वागत है।
चलिए आज की रेसिपी की ओर चलते हैं। इसके लिए यहाँ एक फ्राई पैन में एक कप मैंने फल्ली लिया है। फल्ली को अच्छे से हमें ड्राई रोस्ट करना है। गैस का फ्लेम हमें स्लो ही रखना है। देखिए इस तरह से जब तक इनके छिलका उतरने ना लगे इन्हें हमें ड्राई रोस्ट कर लेना है। अब यह छिलका उतरने लगे हैं। अब इन्हें एक प्लेट में अलग रख लेंगे और हल्का सा ठंडा कर लेंगे। अब इसी पैन में यहाँ मैंने एक कटोरी सफ़ेद तिल लिया है। आप चाहें तो सफ़ेद तिल की जगह काली तिल भी ले सकते हैं। अब इन्हें भी हमें ड्राई रोस्ट करना है और गैस का फ्लेम हमें स्लो ही रखना है। देखिए हल्का चेंज, कलर चेंज होते तक और जब तक इसमें चटकनी आवा-, की आवाज़ ना आ जाए तब तक हमें इन्हें ड्राई रोस्ट कर लेना है। ये सर्दियों में बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। आप इस रेसिपी को एक बार मेरे तरीके से ट्राई करके ज़रूर देखें। बनने में तो बहुत ही आसानी से बन जाएगी और खाने में उससे भी टेस्टी और स्वाद से भरी होगी। अब इस तरह से एक किचन टॉवेल ले लें। अब फलियों को डालकर देखिए इस तरह से रफ करने से फलियों से छिलके बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे। देखिए इस तरह से कुछ फलियों के छिलके नहीं निकले हैं तो कोई बात नहीं, ऐसे भी चल सकते हैं। अब एक मिक्सर जार में जो तिल ड्राई रोस्ट करके रखे थे उन्हें डाल देंगे, साथ ही फलियों को भी। अब हमें इन्हें पल्स मोड पे दरदरा पीस लेना है, बिल्कुल भी चिकना नहीं करना है। देखिए इस तरह से पल्स मोड में चलाते हुए हमें हल्का सा दरदरा इनका पेस्ट बनाना। अब हमने जितना एक कटोरी तिल लिया था तो एक कटोरी गुड़ ले लेंगे। गुड़ को मैंने यहाँ चाकू से हल्का बारीक बारीक कर लिया है। अब इन्हें भी मिक्सी में डालकर अच्छे से पल्स मोड में चला लेंगे, आसानी से यह पीस जाएगी। अब देखिए एक बड़े बाउल में इन्हें ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसमें एक चम्मच मेल्टेड घी डालेंगे। अब अच्छे से इन्हें हाथों से मैश करते हुए हमें इन्हें सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें अपना फल्ली का, गुड़ का और साथ ही इसमें तिल का भी अपना ऑयल होता है वो रिलीव होगा। अब इस तरह से हमें अच्छे से मिक्स कर लिया। अब यहाँ मैंने बारीक कटे हुए थोड़े से आमंड्स और थोड़े से काजू ले लिए। आप चाहें तो ये स्किप कर सकते हैं और अगर आपको और ड्राई फ्रूट्स भी पसंद हो तो इसमें कोई सी भी अपनी पसंद की ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। देखिए अब इस तरह से लड्डू बनाना स्टार्ट कर लें और इस तरह से लड्डू बनाएं। अगर आपको लड्डू बनाने में ज़रा भी परेशानी हो रही हो या लड्डू ना बन रहा हो तो इसमें एक चम्मच घी गरम करके और ऐड कर लें, फिर लड्डू आसानी से बन जाएंगे। देखिए इस तरह से सभी लड्डुओं को मैंने बना लिया है। एक एक करके आप इसी तरह से सभी लड्डू बनाकर तैयार कर लें। देखिए इस तरह से। अब यहाँ मैंने एक प्लेट में थोड़ा सा नारियल का बुरादा ले लिया। अब लड्डुओं को इसमें लपेट देंगे। इससे खाने का तो टेस्ट थोड़ा और बढ़ ही जाएगा, साथ ही यह दिखने में भी बहुत ही अच्छे लगेंगे। देखिए बहुत ही टेस्टी और हेल्दी लड्डू बनकर तैयार है। आप जैसे ही आप खाएंगे मुंह में जाते ही घुल जाएंगे, बिल्कुल भी कड़क नहीं है। आइए आपको मैं इन्हें लास्ट में तोड़कर भी दिखाऊंगी। देखिए इस तरह से सभी लड्डुओं को मैंने नारियल के बुरादे से कोट कर लिया है। दिखने में यहाँ तो बहुत ही लाजवाब और अच्छे लग रहे हैं। देखिए इस तरह से मैं आपको तोड़ के भी दी, बहुत ही नरम लड्डू बनकर तैयार हुए हैं। आपको मेरी तिल गुड़ की लड्डू रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब।